Hello friend, welcome to दनुका Agri Academy आज का जो हमारा topic होगा वो sex determination पर होगा ठीक है काफी important topic है और काफी interesting topic है कि हम जानते हैं कि किसी organism में sex उसका female है या male है या किसी plant के case में monoeceus है या diaceus है अपन ये देखते हैं ठीक है तो आज का जो topic है इसको समझने के बाद आप सायद पहचान सकते हो कि male और female में क्या comparison है और अपना जो deployed haploid system है या फिर बाकी human में, mice में या butterflies में क्या कौन से टाइप का sex determination use होता है यह हम देखेंगे आज के topic में ठीक है तो start करते हमारा topic sex determination का chromosomal तो एक system है जिसको हम बोलते है deploy deploy haploid system ठीक है यह नाम से सार्थ denote होता है कि deploy haploid क्या होता है deployed plus haploid अगर इसको ऐसे देखा जाए तो deployed plus haploid का हम जब system अपनाते है sex determination के लिए वो कहलाता है deploy haploid ठीक है इसके examples है honey bee, bee and termites ठीक है जितने भी बीस आते है ठीक है वो सारे इसमें examples है और honey bee and termites ठीक है एक queen है आपने जानते है honey bee का एक group होता है उस group में queen क्या होती है एक होती है ठीक है और बाकी सब जो है अधर होते जैसे क्या drone कहां लिखा है यह drone हो गया और एक होता है worker ठीक है एक क्या होता है worker तो यह तीन तरीके के होते हैं तो यह कैसे कैसे determine होते हैं यह थोड़ा ध्यान से देखिएगा क्योंकि ICR के exam में यह question आता है ठीक है बार बार alternate तो पूछा जाता है तो इसको थोड़ा ध्यान से अन फर्टिलाइजड होता है ठीक है जो एक क्या होता है अन फर्टिलाइजड होता है वो क्या बनाता है ड्रोन बनाता है ठीक है तो इसको थोड़ा ध्यान देना queen है queen का जो एक है और जो अन फर्टिलाइजड है ठीक है जिसको हम n से डिनोट करते हैं वो क्या बनाता है ड् ono diploid larva मनाता है diploid larva मतलब जिसका compromise है वो 2N होता है Agora two N के बाद इसको दो भाग में बाटा गया say diploid larvae को DAY diploid larvae में क्या होता है जिसको royal jelly non मिलता है मेरी बात गो समझ है यह वो का कहलाता है worker जिसको नहीं मिला ओ है समझ आया होगा अब अपन देखते हैं जिस queen को जिस deployed larvae को क्या मिलता है क्या मिलता है royal jelly मिलता है वो क्या बनाता है fertile female और उसको queen बोला जाता है यह एक queen होता है जो fertile होता है इनके group में जिससे जो है drone जो है fertilized हो करके क्या बनाते हैं फिर से कालोनी बनाती है तो ऐसे एक diplo haploid system में ठीक है honey bee में अब देखते है अपन कुछ different type के जो sex determination है chromosomal में important है उसको मैं सिर्फ नाम और example लिखाऊंगा क्योंकि इसको समझना जो है competition exam की level से उतना खास नहीं है तो अपन देखते हैं क्या क्या है ठीक है second आपका आता है x x female x o male ठीक है x x female और x o male यह किसमें use होता है यह जो system है यह ग्रॉस ओपर में होता है और orthopatera जित्ते insect आते हैं orthopatera order के जित्ते insect आते हैं वो जो है इसमें आता है ठीक है अब देखते हैं x o और x x x o और x x में इसमें दोनों में difference क्या है यहाँ पर x o को male बोल दिया गया यहाँ पर x o को female बोला गया किसके case में fumia के case में ठीक है थार्ड देखते हैं fourth देखते हैं तो x x जो है female और x y male तो यह किसमें होता है आपको याद आ रहा होगा human की case में यह हम देखा जाता है कि x x female और x y male ठीक है अब उसके बाद यह कहाँ है human, mice, hemipatera और koliopatera इंसेक्ट में ठीक है then अपने देखते हैं जो fifth number का है z z female and z w male यह किसमें देखा जाता है जो fies होती है मचलियां जो होती है उनमें यह sex determination किया जाता है अपने चार मिनेट का lecture बनाया इसमें इस चोटे से lecture में आपको यह chromosomal sex determination अगर समझ आया होगा तो वीडियो को like करिएगा, channel में पहली बार आया, channel वो subscribe करिएगा और आप इसको अपने दोस्तों तक share कर सकते हैं जो plant science की त्यारी कर रहे है तो दोस्तों मिलते हैं किसी और lecture वीडियो पर जिसमें हम अलग-अलग subject को cover करेंगे और साथ इसाथ genetic और plant वीडियो को हम चलाते रहेंगे तो आप देखते रहे हमारा वीडियो मिलते हैं next topic पर Facebook group में आपको ICR, Europe, Plants, Indian Agriculture Instagram page पर आप हमें follow कर सकते हैं दमनुका अगरिकल्चर के में हमसे हमारा page है